हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे channel visual art and GK tutorial पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं यूपी टीजीटी का सिलेबस कि उसमें किस किस पॉइंट से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं यूपी टीजीटी UP TGT का सिलेबस। तो देखिए, इसमें मैं जो पूछी जाती है वो भारतीय इतिहास को ही पूछा जाता है, भारतीय कला का इतिहास। तो इसमें है भारत के प्रागैतिहासिक कला केंद्र जैसे मिर्जापुर, भीमबेटका, रायगढ़, बांदा, पचमढ़ी, होशंगाबाद इत्यादि। तो प्रागैतिहासिक जो कला केंद्र हैं उसमें उन्होंने शामिल किया है मिर्जापुर, भीमबेटका, ये रायगढ़ होना चाहिए था, रायगढ़, बांदा, पचमढ़ी, होशंगाबाद इत्यादि। ये हो गए प्रागैतिहासिक कला केंद्र। उसके बाद उन्होंने सिलेबस में दिया है सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता। तो इसमें उन्होंने दिया है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता में उन्होंने मेंशन किया है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। फिर है भारतीय चित्रकला के छह अंग, भारतीय चित्रकला के छह अंग, रूप भेद प्रमाण, लावण्य भाव, वर्णिका भंग, सादृश्य, ये सब इसमें आते हैं। वो भारतीय चित्रकला के छह अंगों को इसमें दिया है। फिर है जोगीमारा, अजंता, बाघ, ये भी स्पेलिंग मिस्टेक है, बादामी होना चाहिए था, बादामी, एलोरा, सित्तनवासल इत्यादि के भित्ति चित्र। जो केव पेंटिंग है, गुफा चित्र, वो दिए हैं उन्होंने जोगीमारा, अजंता, बाघ, बादामी, एलोरा और सित्तनवासल इत्यादि के भित्ति चित्र। फिर है भारतीय लघु चित्रकला, मिनिएचर पेंटिंग स्टाइल। भारतीय लघु चित्रकला जैसे जैन, पाल, अपभ्रंश, राजस्थानी, बूंदी, बूंदी होना चाहिए था यहाँ पर, ये काफ़ी इन्होंने गलतियाँ की हुई हैं, बूंदी, कोटा, किशनगढ़, जयपुर इत्यादि। तो भारतीय लघु जो मिनिएचर पेंटिंग है वो उन्होंने मेंशन की है जैन, पाल, अपभ्रंश और राजस्थानी शैली के अंतर्गत उसकी जो उपशैलियाँ हैं बूंदी, कोटा, किशनगढ़, जयपुर, ये इन्होंने इसमें मेंशन किया है। उसके बाद है पहाड़ी शैली। पहाड़ी शैली की उपशैली है कांगड़ा और बसोली। पहाड़ी की दो उपशैलियाँ उन्होंने इसमें मेंशन की हैं, कांगड़ा और बसोली। फिर है बंगाल शैली और उसके कलाकार।
बंगाल शैली और उसके कलाकार उसमें दिया है अवनींद्र नाथ टैगोर, नंदलाल बोस, असित कुमार हलदार, डीपी राय चौधरी, क्षितींद्रनाथ मंजुमदार इत्यादि। बंगाल शैली के कलाकारों को उन्होंने कुछ का नाम मेंशन कर दिया है, लेकिन इसके अलावा भी पूछ लिए जाते हैं। और जो मेंशन किया है वो है अवनींद्र नाथ ठाकुर या टैगोर, नंदलाल बोस, असित कुमार हलदार, डीपी राय चौधरी, क्षितींद्रनाथ मंजुमदार इत्यादि इत्यादि लिख दिया है। तो इसमें और भी बंगाल स्कूल के कलाकार शामिल होंगे। फिर है समसामयिक चित्रकला, मतलब बंगाल स्कूल के बाद फिर जो आर्टिस्ट आए, लेकिन उस इन्होंने उससे पहले वाला भी यहाँ मेंशन कर दिया राजा रवि वर्मा, क्योंकि ये तो बंगाल स्कूल से पहले के थे। समसामयिक चित्रकला और उसके मुख्य कलाकार रवि वर्मा, रविंद्रनाथ ठाकुर, गगेंद्रनाथ ठाकुर, यामिनी राय, अमृता शेरगिल, N S Bendre, K K Hebbar, K S Kulkarni, M F Husain, K H Ara इत्यादि, या फिर इत्यादि दिया हुआ है। तो ये कुछ समसामयिक कलाकार उनकी बनाए हुए कुछ चित्र पूछे जाते हैं कि कौन सा चित्र किस कलाकार ने बनाया है। उसके बाद है कला के तत्व। उसके बाद सिलेबस में दिया हुआ है कला के तत्व जैसे रेखा, आकार, वर्ण, तान, पोत, अंतराल, चित्र संयोजन के सिद्धांत जैसे सहयोग, सामंजस्य, संतुलन। ये यहाँ पर फिर प्रभाविता, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, न प्रभाव प्रभाविता होगी यहाँ पर, ये नहीं होगा, प्रभाविता शब्द आना चाहिए था। अनुपात, परिप्रेक्ष्य और उसका चित्रकला में महत्व। तो चित्रकला संयोजन में जो दिया है वो है सहयोग, सामंजस्य, संतुलन, प्रभाविता, अनुपात, परिप्रेक्ष्य और उसका चित्रकला में महत्व। तो दोस्तों ये था यूपी टीजीटी का सिलेबस जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड ने जारी किया है। तो इस सिलेबस के हिसाब से अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि अभी एग्ज़ाम की डेट तो घोषित हुई नहीं है, बल्कि फॉर्म भरने की डेट ही इन्होंने और एक्सटेंड कर दी है, क्योंकि इनका पोर्टल जो है वो बहुत ख़राब स्थिति में है, चल नहीं रहा है और कई लोग जिन्होंने अभी फॉर्म नहीं भरा है वो परेशान हो रहे हैं। तो ये कल की ही अपडेट थी कि लास्ट जो डेट है वो बढ़ा दी गई है फॉर्म फिल करके सबमिट करने की। तो तब तक पढ़ाई करिए, जब तक डेट नहीं आ रही है लगे रहिए। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।